ये कहानी है मिगेल नाम के एक लड़के की जिसे म्यूजिक से बहुत ज़्यादा लगाओ था और वो अपने फेवरिट सिंगर डेला क्रूस की तरह ही एक मसहूर म्यूजीसियन बनना चाता था पर उसके घर वालों को म्यूजिक से रिलेटेड हर एक चीज से नफरत थी वो अ दादी कोको के मा का नाम एमेल्डा था और उनके पापा एक म्यूजीसियन थे उनकी मा और पापा मिलकर हमेशा घर में गाना गाते रहते थे और सब बहुत खुजी-खुजी रह रहे थे पर कोको के पापा को अपना म्यूजिक पूरी दुनिया में सुनाना था इसलिए वो थी कि वो उन्हें ऐसे ही छोड़ कर चला गया इसलिए उसने उसकी हर एक चीज को अपने घर से हटा दिया और म्यूजिक से उसे नफरत हो गई थी और म्यूजिक के प्रतिये नफरत उनके परिवार के साथ ही आगे बढ़ती गई पर मिगल अपनी परिवार वालों से अलग थ क्योंकि उसे म्यूजिक बहुत पसंद थी वो महान म्यूजिसिन डिला क्रूज की तरह ही बनना चाता था क्योंकि डिला क्रूज भी किसी वक्त एक आम आदमी हुआ करता था पर उसकी मेहनत और लगन के चलते वो उस सदी का सबसे महान गायक बना पर 1942 में एक सो के दोरान उ म्यूजिसिन का बूट पॉलिस करते वक्त उसे अपने दिल की बात बता रहा था कि वो भी सिंगर बनना चाता है और उसके परिवार वालों की वज़ा से वो गा नहीं सकता वो आदमी उसे कहता है ऐसे ही अगर तुम डरते रहे तो कभी भी म्यूजिसिन नहीं बन पाओगे वो मिगल को आज रात होने वाले टैलेंट सो में हिस्सा लेने को कहता है वो उसे अपना गिटार भी देता है बजाने के लिए पर तभी मिगल की दादी वहां आ जाती है और उस म्यूजिसिन को चपपल से मार कर वहां से भगा देती है वो मिगल को अपने साथ घर ले आती ह मिगल के मॉम डैड उसे समझाते हैं कि म्यूजिक वाले लोगों से हामेशा दूर रहो मिगल उसे सिर्फ आज रात वहाँ जाने की पर्मीशन मंगता है पर उसकी दादी कहती है कि आज तो बिलकुल भी नहीं क्योंकि आज सरदांजली दिवस है और सब लोग अपने पूरवज की तस्वीर के साथ कुछ चढ़ावा रखते हैं जिसकी वज़ा से उनके पूरवज उनसे मिलने आते हैं और अगर वो उनकी तस्वीर नहीं रखेंगे तो उनकी आत्मा इस दुनिया में नहीं आपाईगी मिल उनसे दादी कोको के पापा के बारे में पूछता है कि उनकी तस्वीर हम क्यों नहीं रखते तो उसकी दादी उसे इस बारे में कुछ भी बताने से मना करती है मिल अपने कमरे में था तब ही वहाँ एक डॉगी आता है ये मिल का डॉगी था जिसे वो दानते कहकर बुलाता था मिल चुपके से एक गिटार बना रहा था और डेला कुरूज के गाने शीक रहा था मिल किसी तरह भी आज रात उस टैलन्ट सों में जाने का डिसाइड करता है और वो सबसे छुपता हुआ घर से निकलने लगता है पर दादी के वहाँ होने के वज़े से वो दानते और अपने गिटार को उन पुरवजों की फोटो वाले टेवल के नीचे छुपा देता है पर दानते की वज़े से दादी इमेल्डा के फोटो नीचे गिर कर तूट जाती है उस फोटो को पूरा खोल कर जब मिगिल देखता है तो उसे पता चलता है कि दादी को को के पापा के हाथ में गिटार है और ये वही गिटार है जिसे डेला क्रूज बजाया करता था वो समझ आता है कि डेला क्रूजी उसके पर दादा है वो खुसी के मारे उस तस्वीर को लेकर अपने सारे परिवार को बताता है कि उसके परदादा एक महान म्यूजीसियन थे और वो भी अब उनी के तरह बनेगा उसकी दादी गुस्से से उसका गिटार तोड़ देती है मिगल नाराज होकर वहां से भाग कर बाजार में आ जाता है वो वहां के बहुत से लोगों से गिटार उधार मंगता है ताकि वो परफॉर्म कर सके पर हर कोई उसे गिटार देने से मना कर देता है तब मिगल डिला कुरूज के घर पे रखी हुई गिटार चुराने जाता है वो उस गिटार को वहाँ दिवार पर से उतार लेता है और अपने परदादा से इसके लिए माफी मंगता है और वो उस गिटार को बजाना सुरू करता है तब ही वहाँ के लोग वहाँ आ जाते हैं पर ये क्या मिगल को कोई वहाँ देख नहीं पा रहा था और नहीं वो किसी को छूपा रहा था वो घबरा कर भागने लगता है और एक गड़े में गिर जाता है उसे वहाँ से एक औरत निकालती है जो कि एक कंकाल होती है मिगल बहुत डर जाता है उसे वहाँ आप बहुत से कंकाल जैसे दिखने वाले लोग दिखाई देने लगते हैं उसका डौगी दांते उसे अभी भी देख सकता था वो उसके पीछे भागने लगता है और एक कंकाल से टकरा जाता है वो मिगल के रिस्तेदार ही थे वहाँ से उसके और भी सारे रिस्तेदार मिलते हैं उसके रिस्तेदार भी परिशान थे कि कोई जिन्दा इनसान ऐसे कैसे बन सकता है तब ही मिगल के दादा वहाँ भागते हुए आते हैं और कहते हैं कि एमेल्डा उस दुनिया से यहाँ नहीं आपा रही है वो सब मिलकर मिगिल को अपने शाहत लेकर आत्माओं के दुनिया में जाने लगते हैं दांते भी उसके साथ ही जाता है उनकी दुनिया को देखकर मिगिल हैरान था उसे वहाँ बहुत से जानवर भी दिखाई देते हैं जिने वो रोही परिंदा कहकर बुलाते थे उनकी दुनिया में भी सबकुछ सिस्टेमेटिक रूप से था उनके गाड्स उन्ही आत्माओं को इंसानों के दुनिया में जाने देते थे जिनकी तस्वीर उनके घर वालों ने सरदान जिली दिवस पे लगाई होती है वहाँ एक हेक्टर नाम का कंकाल था जो कि हमेशा से उस दुनिया में जाना चाता था पर उसकी तस्वीर किसी ने कभी नहीं लगाई इसलिए उसे बार-बार रोक दिया जाता है वह भागने की कोसिज करता है पर वहाँ के गाउड्स उसे पकड़ ले लेते हैं मिगेल के रिस्तेदार उसे लेकर वहाँ के हेड ऑफिस में जाते हैं जहां इमल्डा पर इससान थी कि उसे दुसरी दुनिया में क्यूँ नहीं जाने दिया जा रहा है वहां के गाड्स का कहना था कि किसी ने उनकी तस्वीर ही नहीं रखी है तब ही वो वहां मिगेल से मिलती है वहां के आफिसर से पता चलता है कि उसे गिटार चुराने की वज़ा से ये स्थराप मिला है मिगेल एमेल्डा की तस्वीर अपने साथ लेकर आ गया था इसलिए वहाँ तस्वीर ना होने के कारणों से जाने नहीं दिया जा रहा था वहाँ का आफिसर बताता है कि मिगल को वापस भेजने के लिए उसे अपने किसी रिस्तदार से आसिरवाद लेना होगा वो भी आज सूरा जुगने से पहले नहीं तो वो भी इनकी तरह ही बनकर हमेशा के लिए यहीं रह जाएगा एमेल्डा अपने हाथ में एक पंखोड़ी लेकर मिगल को आसिरवाद देती है कि वो वापस जाकर उसकी तस्वीर चढ़ावे पे रखे और हमेशा के लिए म्यूजिक से दूर रहे पंखोड़ी को छूते ही मिगल वापस से वहीं आ जाता है जहां से वो गया था पर उसने फिर से वो गिटार लेना चाहा और वो वापस आत्माओं की दुनिया में चला गया एमेल्डा उससे कहती है कि तुमने दो सकेंड में ही अपना वाद तोड़ दिया मिगल कहता है कि वो म्यूजिक के बिना नहीं रह सकता वो बाकी के सब रिस्तोदार से असिरवाद मंगता है जिसमें कोई सर्थ ना हो पर कोई उसे मेजिसियन बनने का असिरवाद नहीं देना चाहता था मिगल वहाँ से भाग जाता है वो कहता है कि मेजिसियन बनने के लिए वो एक मेजिसियन से ही असिरवाद लेगा और वो अपने परदादा डेला क्रूस को ढूंडने निकल जाता है एमेल्डा मिगल को ढूंडने के लिए एक रूही परिंदा पपेटा को भुलाती है मिगल को वहाँ वही हेक्टर मिलता है वो कहता है कि वो डेला क्रूस को जानता है और वो उसकी मदल करने के लिए तैयार हो जाता है और उसके बदले में उसकी तस्वीर ले जाकर उसे उस दुनिया में लगानी होगी मिगल मान जाता है हेक्टर मिगल के फेस पर पेंट लगा देता है ताकि उसे कोई पहचान न सके मिगल मान डेला क्रूस के प्रोग्राम का बैनर देखता है हेक्टर उसे बताता है कि हर साल डेला क्रूस अपने सो के साथ सरदान जिली दिवस को खत्म करता है और वहीं जाकर हम उनसे मिल सकते है हेक्टर उसे लेकर एक जगा पे जाता है जहां डेला कुरूस अपने प्रोग्राम का रिहल्सर करता है पर वहां पहुँचकर उसे पता चलता है की वो कभी रिहल्सर पे नहीं आता है उससे अगर मिलना है तो उसके घkeep घर जाना होगा जहां वो आज रात एक बड़ी पार्टी देने वाला है पर उस party में वही जा सकता है जिसके पास उस party का पास हो लेकिन एका और रास्ता भी है आज डेलाउस जॉक पे होने वाले म्यूजिक कंपेटिशन में जो जी देगा उसे डेलाउस से मिलने का मौखा मिलेगा मिगिल हेक्टर से एक गिटार दिलबाने को कहता है हेक्टर उसे लेकर एक आदमी के पास जाता है और उनसे उनकी गिटार उधार मांगता है वो हेक्टर को एक आखरी बार उनका फेवरेट गाना सुनाने को कहता है हेक्टर को गाता देख मिगल को विश्वास नहीं हो रहा था कि ये भी इतना अच्छा गा सकता है और वो गाना सुनते सुनते वो आदमी सुनहरी धूल में बदल जाता है और कहें गायब हो जाता है मिगल हेक्टर से पूचता है कि उसे क्या हुआ हेक्टर उसे बताता है कि जब जिन्दा दुनिया में कोई याद करने वाला नहीं बचता है तो इस दुनिया को भी छोड़ कर जाना पड़ता है और ये होती है आकरी मौत वहां से गिटार लेकर वो जाने लगते हैं हेक्टर मिगल को बताता है कि वो डेला कर उसके गाने खुदी लिखा करता था मिगल को लगता है कि ये फेक रहा है चौक पे मिगल अपनी परफॉर्मेंस सुरू कर देता है और हेक्टर उसके गानों पर डांस करता है उनका परफॉर्मेंस सबको बहुत पसंद आता है पर तभी मिगल देखता है कि उसके रिस्तेदार उसे ढूनते हुए वहां आ गया है हेक्टर मिगल से कहता है कि वो अपने रिस्तेदार से असिरवाद लेकर वापस चला जाए और उसकी तस्वीर वहाँ लगा दे क्योंकि उसकी यादे मिट रही है और उसके पास अब जादा वक्त नहीं रह गया है पर मिगल हेक्टर को भी छोड़ कर वहाँ से भागने लगता है दादी एमेल्डा उसका पीछा करती है एमेल्डा अपना एक गाना मिगल को सुनाती है और उसे समझाती है कि उसके पर दादा अच्छे इंसान नहीं थे वो उन लोगों को अकेला छोड़ कर चले गए थे तुम बताओ तुम्हें अगर मिजिक और परिवार में चुनना पड़े तो तुम क्या चुनोगे मिगल कहता है कि उसे नहीं चुनना किसी को आप उनका साथ भी तो दे सकते थे परिवार तो होते ही इसलिए है न और वो वहां से चला जाता है अपने परदाता डेला क्रूस की घर और वहां एक म्यूजिक बैंड के साथ चुपकर वो उसके घर में इंटरी करता है हेक्टर भी रूप बदल कर उस पार्टी में घुश जाता है मिगल डेला क्रूस को बताता है कि वो उसका परप होता है और वो भी उनकी तरह ही म्यूजिसियन बनना चाता है डेला क्रूस भी खुश था और वो मिगल से कहता है तुम अपने सपने को किसी और के लिए छोड़ नहीं सकते तुम वही बनो जो तुम चाहते हो चाहे कोई भी कुछ भी कहे वो मिगल को म्यूजिसियन बनने का आसिरवाद देने लगता है तब हेक्टर वहाँ आ जाता है वो मिगल को अपनी तस्वीर देता है हेक्टर डेला क्रूस को कहने लगता है कि आज उसके साथ जो भी बुरा हो रहा है उसकी वज़ा डेला क्रूस ही है उसने उसकी सारी लिखे हुई गाने को अपना गाना बना लिया और इतना फेमस हो गया डेला क्रूस हेक्टर से कहता है कि उसने जान बुचकर ऐसा नहीं किया वो दोनों साथ में गाना बनाते थे पर Hector के मननी के बाद उसे समझ नहीं आया कि वो क्या करें इसलिए उसने उन गानों का क्रेडिट Hector को नहीं दे सका Hector डेला क्रूस से मदद मंगता है ताकि वो अपनी तस्वीर उस दुनिया में लगवा सके हेक्टर उससे कहता है कि तुम्हें याद है हमारी आखरी मुलकात तुमने कहा था कि तुम मेरे लिए जमीन आश्मान एक कर सकते हो मिगल उससे कहता है पर ये तो डेला क्रूस की एक मूवी का डायलोग है वो उसे वो मूवी दिखाता है पर इस मूवी में तो डेला क्रूस का दोस्त उससे जहर देता है तब हेक्टर को उस रात की बात याद आती है वो दोनों महीनों से जगा जगा सू कर रहे थे पर हेक्टर को अपनी फैमिली की याद आ रही थी और वो सब को छोड़कर आप जाना चाता था डेला क्रूज उसे रोकने की बहुत कोसिस कर रहा था पर वो नहीं मानता है फिर डेला क्रूज ने उसे एक आखरी जाम पिलाया और रास्ते में हेक्टर की मौत हो गई इसका मतलब उसने उसे जहर दिया था ताकि वो उसके गाने चुरा सके हेक्टर गुस्से में डेला क्रूज को माने लगता है वहां की सेक्यूरिटी उसे पकड़ कर ले जाती है डेला क्रूज मिगेल को भी आसिरवाद देने शेम मना कर देता है और हेक्टर की फोटो भी अपने पास रख लेता है वो उसे भी सेकुरेटी से बाहर निकाल देने को कहता है ताकि वो वापस जाके किसी को उसकी सचाई ना बता दे मिगेल को एक गहरे गुफा में फेक दिया जाता है हेक्टर भी वहीं था पर वो धीरे धीरे पीला पड़ रहा था वो कहता है कि उसकी बेटी कोको उसे भूलती जा रही है और अगर वो मर गई तो वो भी सुनेरी धूल बनकर इस दुनिया से कहीं और चला जाएगा पर वो अपनी बेटी कोको से कभी नहीं मिल पाएगा जिसके लिए उसने इतने सालों तक इंदिजार किया कोको का नाम सुनकर मिगेल उसे वो फोटो दिखाता है और कहता है कि क्या ये तुम हो तब मिगेल को पता चलता है कि हेक्टर ही उसके असले दादू है डेला क्रूज ने उसके गिटार और गाना सब कुछ चुरा लिया तभी वहाँ दानते आता है और उसके साथ वो रुही परिंदा और एमेल्डा भी थी वो उन लोगों को वहाँ से बाहर निकालते है एमेल्डा अभी भी हेक्टर से नाराज थी पर मिगेल उनकी असली सच्चाई सब को बताता है कि कैसे डेला क्रूज ने उन्हें घर नहीं जाने दिया हेमेल्डा उसे माफ कर देती है और वो लोग डेला क्रूज से हेक्टर की तस्वीर ल안े के लिए जाते है उसका सोष स्टार्ट होने वाला था वो सब मिलकर डेला क्रूज से वो तस्वीर छेन लेते हैं और वो दोनों मिगेल को आशिरवाद देने ही वाले थे कि डेला क्रूस आकर मिगिल को पकड़ लेता है वहां स्टेडियो में लगए केमरे को डेला क्रूस की तरफ घुमा दिया जाता है जिससे उसकी सारे बाते सब लोग सुन रहे थे वो कहता है कि वो मिगिल को कभी भी वापस नहीं जाने देगा मिगल कहता है कि तुम जूटे हो तुमने हेक्टर के गाने चुराए है वो मिगल को वहीं से नीचे फेक देता है मिगल के हाथ से हेक्टर की तस्वीर नदी में गिर जाती है वो रोही परिंदा आकर मिगल को गिरने से बचाता है डेला कुरूस वापस से अपने प्रोग्राम में आ जाता है पर सबको उसकी सचाई मालूम हो चुकी थी सब उससे अब नफरत करने लगे थे और वो रूही परिंदव से उठा कर दूर फेक देता है जहां एक बड़े से बेल से वो दब जाता है हेक्टर और हेमेल्डा मिग onda मिगल को असिरवात देते हैं क्योंकि समय बीटता जा रहा था और मिगल बिना हेक्टर की तसभीर लिए वापस आ जाता है वो भागता हुक कोको दादी के पास जाता है और उनी उनके पापा की याद दिलाने की कोशिस करता है वो उनसे कहता है कि उन्हें मत भुलाईए वो हमेशा के लिए चले जाएंगे तब मिगिल कोको दादी को वो गाना गा कर सुनाता है जो उनके पापा उसे सुनाया करते थे कोको दादी की भी याद आने लगती है और वो भी मिगिल के साथ साथ गाना गाने लगती है दादी कोको मिगिल को एक डायरी दिखाती है जिसमें उनके पापा की तस्वीर का टुकडा था उस डायरी में बहुत से लेटर थे जो हेक्टर कोको को लिखा करता था और अब एक साल बाद फिर से सर्दांजली दिवसा आ चुका था अब सब लोग डेला कुरूस को ना याद करके हेक्टर को याद कर रहे थे क्योंकि कोको के पास से मिली चिठ्थी में उन सभी गानों के बोल थे जिसे डेला कुरूस ने गाया था दादी कोको भी अभी ये दुनिया छोड़कर अपने पापा के पास जा चुकी थी मिगल के सारे पुरवच के साथ साथ अब हेक्टर के भी तस्वीर लगा दी गई थी और अब हेक्टर भी ये दुनिया अपने परिवार वाले को देखने के लिए आ सकता था वो अपनी बेटी कोको से भी मिल चुका था और इसे हैपी इंडिंग के साथ ये मूवी खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल अकन जरूर दबा लें